नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि TSCT में किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप TSCT ऐप पर जैसे ही जाएंगे तो आपको TSCT के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिल जाएगा। इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूं। पहली वीडियो में मैंने TSCT के बारे में थोड़ा सा बताया था और दूसरी वीडियो में बताया था मैंने कि किस तरह से TSCT में आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दोनों वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, उन पर क्लिक करके आप इसके बारे में जान लीजिए और अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, जब आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया तो उसके बाद आपको प्रत्येक माह कुछ शिक्षक परिवारों को मदद करनी है। उसके लिए लिस्ट आ जाती है, हर महीने 15 तारीख से लेकर 25 तारीख के मध्य आपको ये मदद करनी होती है। किनको आपको मदद करनी है उसके लिए आपको या तो अपने स्कूल ब्लॉक के ग्रुप से जुड़ना होगा या TSCT के ग्रुप से जुड़ना होगा। आप किसी भी ग्रुप से जुड़ जाएंगे तो आपको समय-समय पर सूचना मिलती रहेगी। लेकिन अगर आप किसी भी ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं या आपके यहाँ ब्लॉक स्तर पर कोई ग्रुप नहीं बनाया गया है या ज़िले स्तर पर कोई ग्रुप नहीं बनाया गया है तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको सभी सूचनाएं TSCT ऐप पर मिल जाएंगी। बस आपको TSCT ऐप पर जाना होगा, क्योंकि बहुत सी जगह ब्लॉक स्तर पर ग्रुप नहीं बनाए गए हैं या ज़िले स्तर पर ग्रुप नहीं बनाए गए हैं तो TSCT के बारे में उनको ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाती। तो आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको सीधे TSCT ऐप को ओपन करना है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा TSCT में मृतक शिक्षक परिवारों को किस तरह से सहयोग करना है। तो देखिए, आपको इसके लिए TSCT जो आपने ऐप डाउनलोड किया था उसमें आपको लॉगिन कर लेना है। सबसे पहले आप TSCT ऐप पर जाएंगे और इसको ओपन कर लेंगे। जैसे ही आप इसमें ओपन करके अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालेंगे, आपकी लॉगिन आईडी आपका मोबाइल नंबर होगा और आपका पासवर्ड आपने बनाया होगा, तो इस तरह का इंटरफेस इस आपके सामने आ जाएगा। देखिए, इसमें इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ गया है। ये होम है, होम पर आपको पता चल जाएगा नोटिस, किसी भी समस्या के लिए अपनी जिला टीम से संपर्क कर सकते हैं। देखिए, इसमें नंबर भी दिया गया है, इससे आप संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत है, इस तरह के नोटिस इसमें आते रहते हैं, अगर आपको सारे नोटिस देने देखने हैं तो आप इसमें देख सकते हैं। अब बात करते हैं जो लेटेस्ट सहयोग चल रहा है उसके बारे में। देखिए, ये लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पे आप देखेंगे तो सहयोग अलर्ट 48, सहयोग की तिथि 15 जनवरी से 25 जनवरी 2024 तक दी गई है। जो आपको अब सहयोग करना है, सहयोग की तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी। प्रत्येक नॉमिनी के खाते में न्यूनतम 30 रुपये अलग-अलग आपको भेजना है। देखिए, इसमें वेबसाइट दी गई है, सब डिटेल इसमें दी गई है। आपको अब फिलहाल पाँच लोग हैं जिनके खाते में आपको ये सब करना है, इनकी डिटेल दी गई है। उसके साथ साथ देखिए इनके इनके नॉमिनी की डिटेल दी गई है, सारी डिटेल इसमें दी गई है। उनका ब्रांच, एसबीआई, दो खाते दिए गए हैं जिसमें आपको सहयोग करना है। दूसरा आपके सामने ये है, दूसरा तीसरा सहयोग आपके सामने है, चौथा सहयोग आपके सामने है। इस तरह से आपको सभी सहयोग यहाँ पर दिए गए हैं, आप इनको ध्यान से पढ़ सकते हैं। इन्होंने TSCT कब ज्वाइन की, कब इनकी डेथ हुई, क्या इनका HRMS कोड है, इन्होंने नॉमिनी किनको बनाया है, उनका अकाउंट नंबर दिया गया है। तो इस तरह से छह सहयोग आपको करने हैं। और उसके बाद अपलोड रसीद का ऑप्शन भी इसमें दिया गया है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए इसमें TSCT की डिटेल भी दी गई कि एक सौ तैंतालीस दिवंगत शिक्षकों को कितने पैसे दिए गए हैं। उसके बाद अगर आप इसमें देखना चाहते हैं, देखने के लिए इसमें काफ़ी है। देखिए टीचर्स हैं, टीचर्स लिस्ट किस किस को आज तक सहयोग किया गया, इसमें आप क्लिक करेंगे तो सभी टीचर्स की लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद सहयोग लिस्ट है, नीचे व्यवस्था लिस्ट है, जैसे जैसे सहयोग विवरण कौन कौन सा सहयोग हमने किया, इस पर क्लिक करेंगे तो सारे सहयोग इसमें आ जाएंगे। कितने लोगों को अब तक सहयोग किया गया, कितने पैसे का सहयोग किया गया है, वो सारी डिटेल इस ऐप में आपके सामने आ जाएगी। उसमें आप नियमावली पढ़ना चाहते हैं तो आप इसकी नियमावली पढ़ लीजिए, क्या नियम है इसके, सब डिटेल इसमें दी गई है। गैलरी भी दी गई है, इसमें सब चीज़ डिटेल इसमें दी गई है, सारी डिटेल आप इसमें पढ़ सकते हैं। अलग ऐप में सारी डिटेल आपको दी गई है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए जैसे होम पे जाएंगे तो होम पे जाने पर आपका सहयोग है, तो जितने भी नॉमिनी हैं इनके दोनों खातों को आप एक पेज पर उतार लें। देखिए नॉमिनी दिए गए हैं, जैसे पहला है नॉमिनी का खाता है ये, इसको एक पेज पर उतार लीजिए आप, इनका नाम उतार लीजिए, किसके नॉमिनी हैं उनको भी उतार लीजिए, क्योंकि इसका भी आपको पता चलना पड़ेगा, रखना पड़ेगा। सबसे पहले तो उनका नाम लिखना पड़ेगा, उनके नॉमिनी का नाम लिखना पड़ेगा, उनका अकाउंट नंबर लिखना पड़ेगा, कहाँ पर अकाउंट नंबर है, इन सबको एक साथ आपको लिख लेना है छः के छः विवरण को। इनको लिखने के बाद आपको करना क्या है, या, या तो इस तरह का होगा या आपको ग्रुप है, ग्रुप से आपको सूचना मिल जाएगी। जैसे आपको ग्रुप में भी सूचना आती रहती है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जैसे आप ग्रुप ओपन करते हैं तो आपको इस तरह की सूचना भी आपको मिल जाती है, सहयोग अलर्ट, ये आपके सहयोग दिए गए हैं और इनके अकाउंट नंबर भी दिए गए हैं। तो आप इन सभी अकाउंट नंबर को उतार लेंगे। उतारने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको सहयोग करना है। सहयोग करने के लिए आपको सबसे पहले या तो आपको गूगल पे या फ़ोन पे या पेटीएम आपको डाउनलोड करना होगा। आप पेटीएम चलाते होंगे तो चलाना सीख लीजिए, गूगल पे। तो यहाँ पर मैं आपको फ़ोन पेटीएम के बारे में बता रहा हूँ। पेटीएम जैसे ही आप अपना ओपन करेंगे तो इस तरह से आपने अपने पेटीएम को ओपन किया, आपका पेटीएम आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। तो पेटीएम में एक ऑप्शन आपके सामने आएगा यूपीआई लाइट। अगर आपने एक्टिवेट नहीं किया है तो इस पर क्लिक कर लीजिए, आपका एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद आप यूपीआई लाइट में जितने भी पैसे आपको डालने हैं, मान लीजिए अब सहयोग चल रहा है उसमें तीस रुपये का सहयोग करना, छः परिवारों को सहयोग करना, तो एक सौ अस्सी रुपये आपको उसमें डालने होंगे। तो जैसे ही आप यूपीआई लाइट पे क्लिक करेंगे तो देखिए आप, आपने यूपीआई लाइट पे क्लिक किया, जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर बैलेंस है, बैलेंस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यूपीआई लाइट आपके सामने आ जाएगा। यूपीआई लाइट इस पर क्लिक किया आपने तो यूपीआई लाइट में आपको सबसे पहले पैसे डालने होंगे। यूपीआई लाइट में आप सबसे पहले पैसे डाल लीजिए, जितने भी पैसे आपको डालने हैं, क्योंकि आप बार-बार अपने अकाउंट से करेंगे तो हर बार एंट्री होगी तीस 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 रुपये की। तो इसलिए आप सबसे पहले यूपीआई में यहाँ पर अपने मान लीजिए आपको दो सौ रुपये डालने हैं तो यहाँ पर आप उसमें दो सौ रुपये डाल लीजिए। दो सौ रुपये डालने पर ट्रांसफ़र मनी पे क्लिक करेंगे। ट्रांसफ़र मनी पे क्लिक करने पर यहाँ पर अपना डिटेल आप यहाँ पे डाल देंगे। जैसे ही आप अपनी डिटेल डाल और उसके बाद क्लिक किया तो इस तरह से यूपीआई लाइट में आपके पैसे जुड़ जाएंगे। देखिए यूपीआई लाइट में आपके पैसे जुड़ गए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, पेटीएम अपना ओपन करना है और करने के बाद देखिए हमने यहाँ किया तो आपको करना क्या है, यहाँ पर है टू बैंक अकाउंट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। टू बैंक अकाउंट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कई सारे ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। देखिए ये सबसे ऊपर है एंटर बैंक अकाउंट डिटेल, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने बैंक डिटेल निकल के आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको जिस बैंक अकाउंट में करना है यहाँ पर उस बैंक अकाउंट को क्लिक करेंगे। हमने यहाँ पर बैंक अकाउंट डाला और डालने के बाद दूसरे नंबर पे यहाँ पर बैंक नेम है तो यहाँ पर बैंक नेम को सेलेक्ट कर देंगे। जैसे आप बैंक नेम को सेलेक्ट कर देंगे तो रिसीवर का नाम आपके सामने लिख के आ जाएगा। अगर आपका नाम लिख के आ गया तो इसका मतलब समझिए कि आपका सही हो गया। उसके बाद आपको करना क्या है, इतना करने के बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। प्रोसीड फिर दोबारा क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको तीस रुपये, लिखना है। पे सिक्योर पे क्लिक क्लिक करेंगे, यूपीआई लाइट से आपके पैसे कटेंगे ये। तो देखिए इस तरह से आपके तीस रुपये ट्रांसफ़र हो जाएंगे। जब तीस रुपये ट्रांसफ़र हो जाएंगे तो आप चेक बैलेंस के ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे आप चेक बैलेंस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका बैलेंस भी आ जाएगा, यूपीआई लाइट में कितना बैलेंस है, और नीचे पेमेंट हिस्ट्री आ जाएगी। या आप पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक कर दीजिए। आपको पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो डिटेल आपके सामने आ जाएगी। देखिए आपने क्लिक किया तो आपके सामने आ गई आपने कितने रुपए क्लिक किए, और उसके साथ साथ सबसे नीचे आपका यूपीआई रेफरेंस नंबर यहाँ पर आ गया। देखिए ये यूपीआई रेफरेंस नंबर है। इस यूपीआई रेफरेंस नंबर को आपको लिख लेना है। लिख लेने के बाद आपको इस तरह से सभी छह पेमेंट कर देने हैं और करने के साथ साथ इसका आपको स्क्रीनशॉट भी खींच लेना है। जैसे आपने क्लिक किया, आपने इसका स्क्रीनशॉट इस तरह से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। आपने एक स्क्रीनशॉट ले लिया। इस तरह से आपको छः स्क्रीनशॉट लेने हैं, सभी छः के अकाउंट में तीस तीस रुपये करने हैं। ये यूपीआई लाइट से आपके चलते रहेंगे। इतना करने के बाद उसके बाद आपको क्या करना है, फिर अपने TSCT ऐप पर जाएंगे। TSCT ऐप पर जाने के बाद उसे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको देखिए ये आपका TSCT ऐप पर आ गए हम। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन ये दिया गया है, सबसे ऊपर देखिए ये दिया गया है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तीन लाइन आपको दी गई है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह के ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो इसमें जो आपका दूसरे नंबर का ऑप्शन है अपलोड रसीद, यहाँ पर आपको रसीद को अपलोड करना है। यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज निकल के आ जाएगा। देखिए मैंने रसीद अपलोड की हुई है तो इसमें ऑलरेडी डन आ गया है, लेकिन अगर आप नहीं करेंगे तो वहाँ अपलोड रसीद यहाँ पे निकल के आ जाएगा। वो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आपका आएगा ये। देखिए देखिए यहाँ पर आपने अपलोड रसीद के ऑप्शन पे क्लिक किया। जैसे ही आप अपलोड रसीद के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका ये इस तरह का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। देखिए अपलोड रसीद का ऑप्शन आपके सामने आ गया है। यहाँ पर सभी छह डिटेल आपके सामने आ गई हैं। उसके बाद आपको अपलोड रसीद के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप अपलोड रसीद के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले देखिए, आपने राम नारायण यादव जो हैं इनके नॉमिनी को पैसे डाला। आप उस रसीद में जो ट्रांजैक्शन नंबर दिया गया है उस ट्रांजैक्शन नंबर को यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर आपको तीस रुपये लिखना है। उसके बाद अनिल कुमार चौधरी, इसके जो नॉमिनी थे, देख लीजिए उसका नॉमिनी कौन था, उसकी नॉमिनी को जो आपने पैसे ट्रांसफ़र की उसका ट्रांजैक्शन यहाँ पर लिखना है। यहाँ आप तीस लिखेंगे। इस तरह से सभी के ट्रांजैक्शन नंबर आपको लिखने हैं और हर जगह आपको तीस रुपये लिखने हैं। लिखने के बाद देखिए, उसके बाद यहाँ पर चूज़ इमेज का ऑप्शन दिया गया है। चूज़ इमेज के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जितनी भी इमेज हैं, आपको छः रसीद होंगी, उन छः रसीद को आपको यहाँ पर अपलोड करना है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, छः रसीद जो होंगी आपकी इस तरह से। यहाँ तो रसीद मैं आपको नहीं दिखा सकता, देखिए यह रसीद है लेकिन रसीद नहीं आ सकता, तो आपको जो छः रसीद है उन पे आपको टिक करना है इस तरह से, एक दो तीन चार पाँच छः, जो छः रसीद हैं उन पे आप टिक करेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड सिक्स, देखिए ऐड सिक्स लिखा हुआ है, ऐड सिक्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर लग जाएंगे। उसके बाद आपको देखिए ऐड सिक्स के बाद आपको सबमिट डोनेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट डोनेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी डोनेशन सबमिट हो जाएगी और आपका सारा काम ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये प्रोसेस करनी है। हर महीने पंद्रह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख के बीच में आपको ये काम करना है। तो मैंने कोशिश की है किस तरह से आपको बताया है। अगर कुछ कमी रह गई हो तो वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आपको ज़रूर बताएं, लेकिन आप इस काम को ज़रूर कर लें, क्योंकि TSCT से जुड़ने का मतलब है हम अपने शिक्षक परिवारों की मदद कर रहे हैं। ये सोच के कभी मत इस काम को करें कि हमें इससे चाहिए कुछ, ये तो समय का नहीं पता होता। अगर आप समय के साथ किसी के साथ कुछ हो जाता है हादसा तो उसको उसकी वो मिलती है। और एक बात का ध्यान रखें, कोई भी सहयोग आपको नहीं छोड़ना है। अब इसमें पंद्रह पाँच महीने की लिमिट दी गई है कि पाँच महीने तक आपको अपलोड करने के बाद आप इसके स्थायी सदस्य होंगे और इसके साथ साथ आप अपना कोई भी सहयोग मत छोड़ें। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम मान लीजिए 15 से 25 तारीख के बीच में हम ज़्यादा बिजी हो गए या कोई बीमारी हो गई या हॉस्पिटल में एडमिट होने पड़ा, तो आप अपने साथी से इस काम को करा सकते हैं, लेकिन कोई भी सहयोग आपको नहीं छोड़ना है। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। धन्यवाद।